कर्नाटक प्रांत के कृष्णा नदी में एक भगवान विष्णु की प्रतिमा मिली है। प्रतिमा की खासियत देखिए, प्रतिमा एकदम अभी हाल में ramlala विराजमान है जो अयोध्या में, उन्हीं की तरह है, पूरी कॉपी लगती है, जैसे लगता है कि ramlala की ही एकदम प्रतिमा है। कृष्णा नदी में जो प्रतिमा मिली है वो भगवान विष्णु की है और भगवान विष्णु की प्रतिमा पर दशा अवतार उकेरे गए हैं। जो भगवान विष्णु के दस अवतार हैं उनमें से अलग-अलग अवतारों को दिया गया है। ऐसी ही प्रतिमा अरुण योगी राज जी ने बनाई जो ramlala की, उस पर भी दशा अवतार उकेरे गए हैं। अब आश्चर्य की बात यह है कि ये प्रतिमा दसवीं बारहवीं शताब्दी की है, यानी एक हजार साल पुरानी ये प्रतिमा लग रही है और वही प्रतिमा एकदम ramlala की तरह दिखती हुई दिखाई दे रही है। जो भी लोग हैं वो आश्चर्यचकित हैं। कृष्णा नदी से जब ये प्रतिमा को निकाला गया तो उसके बाद गांव के लोगों में खुशी की लहर एकदम दौड़ गई और गांव के लोग पूजन भजन कीर्तन सब कर रहे हैं। पुरातत्व वैज्ञानिकों का ये कहना है कि ये प्रतिमा एकदम ramlala की ही तरह दिखाई देती है। बहुत प्राचीन प्रतिमा है, दसवीं और बारहवीं शताब्दी की ये लग रही है। इसे बचाने के लिए गांव के लोगों ने, कि उस समय मुगलों का आक्रमण हुआ करता था, उस समय आक्रांताओं का आक्रमण हुआ करता था, मंदिर में तोड़फोड़ करते थे, मंदिर को क्षतिग्रस्त करते थे, तो हो सकता है कि प्रतिमा को बचाने के लिए लोगों ने नदी में फेंक दिया हो और वो एक हजार साल बाद जो है वो प्रतिमा मिली है। आश्चर्य की बात लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि प्रतिमा जो है ramlala के विराजमान के कुछ दिनों बाद मिली है, इसलिए लोगों का ये कहना है कि ये एकदम ramlala की तरह मिल रही है। सभी लोग ये कह रहे हैं ये कोई ramlala का चमत्कार है और आने वाले दिनों में हो सकता है कि ऐसे कई तरह के चमत्कार हों। आने वाले दिनों में हो सकता है कि ramlala की तरह और कई प्रतिमाएं मिले। खास बात यह है कि जिस तरह से अरुण योगी राज ने ramlala ki pratima को गढ़ा है, सेम जो कृष्णा नदी में प्रतिमा मिली है भगवान विष्णु की, एकदम हूबहू उसी तरह का है। यानी दस अवतार इस प-, प्रतिमा में भी है भगवान विष्णु के और दशा अवतार योगी राज जी ने भी ramlala ki pratima पर गढ़ा है। तो ऐसा माना जा रहा है कि जैसे योगी राज कहते हैं कि उनके परिवार के लोग यानी तीन सौ साल से प्रतिमा गढ़ने का काम कर रहे हैं, बनाने का काम कर रहे हैं, वो पांचवी पीढ़ी के हैं योगी राज, जो प्रतिमा को, ramlala ki pratima को जिन्होंने बनाया है। तो उन ऐसा माना जा रहा है कि हो सकता है कि अरुण योगी राज के परिवार के ही किसी सदस्य ने ये भगवान विष्णु की जो प्रतिमा कृष्णा नदी में मिली है उसका निर्माण किया हो, बनाया हो, और वही भाव वही छवि हो सकता है कि अरुण योगी राज जी के मन में आई हो और हूबहू वही प्रतिमा बनाई जो कृष्णा नदी में मिली है। इससे माना जा रहा है कि कोई ना कोई कृपा तो अरुण योगी राज पे है। तो हर कोई आश्चर्यचकित है कि एक हज़ार साल पुरानी जो प्रतिमा है वो एकदम ramlala से कैसे मिल रही है। तो लोगों का यह भी मानना है कि हो सकता है कि ramlala आने वाले दिनों में और कोई चमत्कार कर सकते हैं। जिस तरह से सारी दुनिया ramlala के चेहरे को, छवि को देखकर दीवानी हो गई है, जिस तरह से श्रद्धा भाव समर्पित कर रही है, तो उसको देखते हुए ramlala के कोई ना कोई और चमत्कार होंगे। इस प्रतिमा को देखकर आपका क्या कहना है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर सूचित करिएगा।